हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका Samjho In Shorts में। हम लोग the peninsular plateau कर रहे थे, उसमें हम लोगों ने अभी सेंट्रल हाईलैंड कवर कर लिया है। आज इस वीडियो में हम लोग deccan plateau देखेंगे कि deccan plateau क्या होता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। अगर आप लोगों ने प्रीवियस दो वीडियोस नहीं देखी हैं तो पहले वो देख लीजिए, तभी आपको ये अच्छे से समझ आएगी। ओके, ये डिवीज़न हमने देखा था पेनिनसुलर plateau का, ठीक है। दो भाग में बटा होता है ये, एक सेंट्रल हाईलैंड और डेक्कन प्लेट deccan plateau. तो ये वाला हमने देख लिया था, मालवा plateau भी अच्छे से कर लिया, बुंदेलखंड भी, बघेलखंड भी और छोटा नागपुर plateau भी। इनकी लोकेशंस भी हमने देख ली थी अच्छे से। तो लास्ट वीडियो आप लोग एक बार चेक कर लीजिए, देन हमें फर्दर इस वीडियो में ज्वाइन कीजिए। ओके, आज हम करेंगे deccan plateau. ओके, इसमें क्या क्या आता है? Deccan trap, western Ghats, eastern Ghat and north east extension. तो बिना टाइम ज़ाया किए हुए चलो शुरू करते हैं। एक बार मैप पे देख लीजिए कि deccan plateau होता कौन कौन से हैं, deccan plateau में आता कौन कौन सा एरिया है। ओके, मैंने आप लोगों को बोला था विंध्यास के ऊपर नॉर्थ में जितना भी पार्ट है वो आता है सेंट्रल हाईलैंड में। ओके, ये नर्मदा बह रही है, यहाँ सतपुरा है, ठीक। ये वाला जो पूरा पोर्शन है इसको हम क्या कहते हैं? deccan plateau, ठीक है। क्या सतपुरा से लेके यहाँ नीचे तक को हम क्या पूरा कहते हैं? ये वाला जो है ट्राइंग ट्रायंगुलर शेप जो है इसको हम कहते हैं deccan plateau. और एक इसकी खास बात क्या है, इसके वेस्टर्न साइड में इसको Western ghats ने कवर कर रखा है, बाउंड्री है इसकी, ठीक, Western ghats. और इस तरफ से इसको किसने कवर कर रखा है? eastern Ghats. ये याद रखना, ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। इस इन दोनों के अपने ही अलग फीचर्स हैं, ये हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ आ गया deccan plateau की लोकेशन कौन सी है और कहाँ से कहाँ तक आता है, ठीक है। इसके फीचर्स देख लेते हैं हम पहले। Deccan plateau is a triangular landmass, मैंने अभी बताया तुम्हें, lies to the south of Narmada river, ठीक है। नर्मदा के ऊपर वाला जो था, ठीक, ये नर्मदा बह रही है, नर्मदा के ऊपर वाले को हम बोलते हैं सेंट्रल हाईलैंड, ठीक है। और नीचे वाला जो है उसको क्या बोलते हैं? Deccan plateau.
Okay, then the Satpura range flanks its broad base in north. Satpura range जो है ये अपने डेक्कन के नॉर्थ में है, while Mahadev, Kaimur hills and Maikal range its eastward extension. ऐसे था ये, ठीक। ये जो ईस्टवर्ड एक्सटेंशन है इसकी, यहाँ पे कौन कौन सा है, Mahadev, Kaimur hills, Mahadev hills and Kaimur hills and Maikal range इस तरफ है इसके ईस्टवर्ड एक्सटेंशन वाला एरिया जो ईस्ट इस, इस तरफ बाद में एक्सटेंड हो जाएगा। ओके, देन आ जाता है हमारे पास higher in the west and slopes gently eastward. ठीक है, वेस्ट साइड में ये थोड़ा हाइट पे है, स्लोप इसकी हाइट पे है, बाकी वाले एरिया में ऐसे, मतलब इस तरफ थोड़ा हाइट पे है, बाकी इसकी स्लोप ऐसे डाउनवर्ड्स जाती है। वेस्ट मतलब गुजरात वाला एरिया जो है यहाँ से ये हाइट पे है, देन स्लोअर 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 ऐसे डाउन होते हुए ईस्टवर्ड्स जाता है। ये चीज़ याद रखना। और मैं आपको लास्ट वीडियो में सेंट्रल हाईलैंड वाले में बताना भूल गया था, वो भी इसी कारण से मैंने आपको बताया था नर्मदा इस तरफ बहती है, बाकी सारी नदियाँ इस तरफ बहती हैं उसकी। वो किस लिए होता है, क्योंकि वो भी वेस्ट साइड पे जो स्लोप होती है उसकी, वो स्लोप जेंटली ईस्टवर्ड्स होती है। ठीक, मतलब इस तरफ से हाइट पे है, वहाँ से फिर ये ऐसे है, तो अगर यहाँ पे हाइट पे है तो नदियाँ इस तरफ कैसे बहेंगी, तो ये फ्लो इनका वो एक नॉर्मल सी बात है ना, ईस्टवर्ड ही जाएगा। तो इस कारण जो नदियों का फ्लो है वो कहाँ है, ईस्टवर्ड है, मतलब वो बे ऑफ बंगाल में जाके बहती हैं। ओके, और जो ये है अपनी नर्मदा, ठीक, नर्मदा ये दो ranges हैं जो सतपुरा और विंध्यास, इन दोनों को बीच में से काट के जाती है, इसलिए वो वेस्टवर्ड फ्लो करती है। ओके, ये डाउट क्लियर हो गया। एक बार फिर से मैं आपको मैप पे भी ये वाला एक्सप्लेन करूँगा, यहाँ तक आपको आई होप सो ये जो स्लोप वाला कंसेप्ट है ये क्लियर हो गया होगा। ओके, देन आ जाता है हमारे पास नॉर्थ ईस्ट एक्सटेंशन। ठीक है, वो मैंने आपको मैप पे बताया था, ये, ये ऐसे है अपना, ठीक है, यहाँ, यहाँ से फिर अपना नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स आ जाती हैं। ठीक है, north east extension known as Meghalaya plateau. यहाँ पे क्या है, मेघालय स्टेट जो है, मेघालय स्टेट में एक मिनट, ठीक, यहाँ पे देख लो आप, यहाँ पे क्या है, Meghalaya plateau, मतलब मेघालय स्टेट में। तो यहाँ से तीन प्रकार की हिल्स हैं, garo khasi jaintia. ठीक है, garo khasi jaintia, ये याद रखना, ये Meghalaya plateau में है अपना। जब यहाँ से ये एक्सटिंक्ट होता है तो आप बोलोगे ये बीच में कहाँ गया, ठीक। ये पहले पूरा पोर्शन एक था, जब ये पानी नदियाँ फ्लो हो रही थी, नदियों की फ्लो से ये वाला पोर्शन टूट के इस तरफ चला गया और ये वाला पोर्शन इस तरफ रह गया। तो इन ये जो इस तरफ से आके गंगा वगैरह सब आके बहती हैं इधर यहाँ पे, ठीक है, यहाँ से आती है गंगा यमुना एंड ऑल। तो यहाँ इस पोर्शन को भी तोड़ के छोटा नागपुर plateau अलग हो गया, ठीक। तो अब ये समझ आया, इसका जो एक्सटेंशन है, इस पूरे का जो एक्सटेंशन इस तरफ हो रहा है वो कहाँ हो रहा है, Meghalaya plateau जो था, garo khasi एंड jaintia हिल्स भी हैं यहाँ पे। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट था, याद रखना ये, ठीक है। मेघालय हिल्स था, ठीक है, एंड then था एक Karbi Anglong plateau and north Cachar hills, ये आसाम में पड़ती हैं, ठीक। ये कहाँ पड़ती हैं, आसाम में। ओके, ये वाले कहाँ पड़ती हैं, आसाम में। और यही पोर्शन है, ये तीन वाले जो पोर्शन हैं, यही पोर्शन इसको सेपरेट करती हैं किससे, छोटा नागपुर plateau से, ठीक। समझ आया। जो हमारा नॉर्थ ईस्ट का एक्सटेंशन होता है किसका, deccan plateau से नॉर्थ ईस्ट की जो एक्सटेंशन होती है वो किससे होती है, छोटा नागपुर plateau से सेपरेट होके जाती है, अलग हो जाती है। कहाँ पे, मेघालय आ, अपना plateau, Meghalaya plateau मैंने आपको बताया garo khasi jaintia हिल्स, याद रखना ये चीज़, कार्बी एंगलोंग plateau और नॉर्थ चाचर हिल्स, ये कहाँ पड़ती हैं, आसाम में, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। ओके, फर्दर हमारे पास इनके इसके बॉर्डर, ये जो है अपना deccan plateau का बॉर्डर की साइड होता है। Western ghats, यहाँ मैंने आपको मैप पे बताया था, Western ghats वेस्ट साइड से इसको बॉर्डर करता है, ईस्टर्न घाट इसको ईस्ट साइड से कवर करता है, ठीक है। एंड नॉर्थ में सतपुरा मैंने आपको बताया था, और इस एक्सटेंशन में मैंने आपको बोला था माइकल रेंज, mahadevo hills, ठीक, इस तरफ से। ओके, इतना क्लियर हो गया आपको, ठीक है। अब मैप पे आ जाओ, ठीक है, ऑल राइट। ये है अपना क्या, deccan plateau. ओके, सतपुरास इसके नॉर्थ में पड़ जाएंगी, और इस तरफ से महादेव एंड माइकल हिल्स वगैरह जो रेंज पड़ती हैं इस तरफ पड़ती हैं, ये भी इसको ज्वाइन करती है। यहाँ से ये ऐसा है और इस तरफ से इस टाइप का है। और ये जो है Western ghats, एक मिनट इरेज करके बताता हूँ मैं आपको। बीच वाला जो था deccan plateau, ठीक, इस तरफ से इसको ये Western ghats बॉर्डर करता है, इस तरफ से इसको eastern Ghats बॉर्डर करता है, और नॉर्थ में इसको सतपुरा करता है, यहाँ से इसको, ठीक है, Mahadev and Mahadev and Maikal ranges वगैरह कवर करती हैं, ये बॉर्डर करती हैं इसको। ये अपना आ गया deccan plateau, इनके ये नर्मदा यहाँ से बह रही है, ठीक। नर्मदा के ऊपर क्या आ गया अपना पूरा का पूरा कौन सा पार्ट आ जाता है, सेंट्रल हाईलैंड, ठीक है। और जो अपना ये eastern Ghats और Western ghats काफ़ी अच्छा खासा पोर्शन है ये, और इसके भी अपने अलग अलग फीचर्स हैं, इसीलिए मैंने इस वीडियो में इसको नहीं कवर करा है। ये अलग से मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा। होप सो आपको deccan plateau समझ आई होगी, ठीक है। हमारा सेंट्रल हाईलैंड कवर हो गया है, deccan plateau भी कवर हो गया है, ठीक है। अब आपको मैं एक बार स्लोप्स का क्लियर करवा देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ ये कंसेप्ट स्लोप्स वाला जो था, ठीक है। यहाँ से देखो, मैंने आपको बोला था ये वाला पोर्शन, ठीक, छोटा नागपुर पोर्शन, यहाँ से क्या है थोड़ा नैरो है, आगे होते होते थोड़ा नहीं, यहाँ पे नैरो है, यहाँ पे ब्रॉड है। वेस्ट वाले साइड में ये थोड़ा ब्रॉड है, इधर आते आते ये नैरो हो जाता है, ठीक है। एक ये कंसेप्ट इसका ये याद रखना आप लोग, ओके। देन नेक्स्ट जो इसका कंसेप्ट आपके दिमाग में आपने डालना है वो ये है कि ये जो सारी नदियां हैं यहाँ से, ठीक, वो इस तरफ ईस्टवर्ड क्यों फ्लो करती हैं, क्योंकि यहाँ पे जो है अपना, ठीक है, जो अभी मैं आपकी बात किसकी कर रहा हूँ, सेंट्रल हाईलैंड, सेंट्रल हाईलैंड की जो स्लोप बन रही है वो इस तरह से बनती है। एक मिनट, ये सेंट्रल हाईलैंड आपका आ गया, जो इसकी स्लोप बनती है वो इस तरह से बनती है, ठीक है। तो जो भी नदियां हैं वो इस तरफ बहेंगी, क्योंकि डाउनवर्ड्स तो इस तरफ है ना, ठीक। यहाँ से तो हाइट है, हाइट वाले साइड तो नहीं, ऊपर तो नहीं चढ़ेंगी। अब यहाँ पे है विंध्यास, यहाँ पे है सतपुराज। सतपुरा को बीच में काट के जो जा रही है, ठीक है, इसको रास्ता मिल रहा है, ये दोनों को काट के, दोनों ranges को काट के बीच से जा रही है, तो वो फ्लो होती है जाके फिर कहाँ, अरेबियन सी में। तो वो कौन सी नदी है अपनी, नर्मदा, ठीक है। एक इकलौती नर्मदा है इस रेंज में जो अपनी वेस्ट फ्लोइंग है, बाकी सारी नदियां क्या हैं, ईस्ट फ्लोइंग है, ईस्ट में जाके गिरती हैं। मतलब कहाँ गिरती हैं अपनी, बे ऑफ बंगाल में, ओके। इसी तरह से सेम कंसेप्ट किसका है, deccan plateau का। deccan plateau भी इस पोर्शन में हाइट वाला है और इसमें थोड़ी सी स्लोप कम है, इसीलिए इसकी जो ईस्टवर्ड स्लोप बनती है, ओके। deccan plateau की भी सेम इसी तरह से सेम सेंस है, इसका भी, इसीलिए मैक्सिमम जो नदियां हैं वो कहाँ बह बहती हैं, बे ऑफ बंगाल में बहती हैं। किसके कारण से, ईस्टवर्ड स्लोप बनती है इस कारण से, ठीक है। आई होप सो आपको ये वाला डाउट भी क्लियर हो गया होगा।
तो आज हमने क्या कवर करा, deccan plateau. हमने deccan plateau में क्या क्या देखा है, सतपुराज नॉर्थ में है, Western ghats इसके वेस्ट में, eastern Ghats इसके ईस्ट में है, और यहाँ पे इसके पड़ जाती है क्या, Maikal range and Mahadev hills. Okay, ये चीज़ याद रखिएगा। तो आज के लिए इतना ही। तो हमने मेन डिवीजन्स इसकी कर ली हैं दोनों की। ओके, जो दो मेन डिवीजन्स थी central highland and deccan plateau दोनों हो गया है। अब नेक्स्ट में हम लोग देखेंगे वेस्ट और eastern Ghats. ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग वेस्टर्न एंड eastern Ghats, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इनमें से क्वेश्चन आते ही आते हैं, तो इनको मैं आपको स्पेसिफिक एक वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। इसके अच्छे खासे फीचर हैं, इसीलिए मैंने इसमें नहीं एक्सप्लेन करा। तो आज यहीं ख़त्म करते हैं, आज के लिए इतना ही। Thank you so much, keep learning, keep sharing, God bless you.